Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज का हमारा टॉपिक है Anionic Polymerization. इससे पहले वाले वीडियो में हमने कैटायोनिक Polymerization के बारे में डिस्कस किया था। तो यदि आपने वो वीडियोस अभी तक नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से जाके वो वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो टॉपिक है हमारा Anionic Polymerization. तो Anionic Polymerization में क्या होता है, इसमें हम स्ट्रॉन्ग बेस का यूज़ करते हैं, जैसे कि आपके N A N S two R M G B R यानी ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक। यानी Anionic Polymerization का जो प्रारंभ होता है वो स्ट्रॉन्ग बेस जैसे N A N S two and R M G B R यानी ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की उपस्थिति में होता है, जो रिएक्शन को इनिशिएट करता है। तो Anionic Polymerization रिएक्शन भी आपकी थ्री स्टेप में कंप्लीट होती है। जिस तरह आपकी cationic polymerization and free radical polymerization reaction three step में कंप्लीट होती थी, उसी प्रकार Anionic Polymerization रिएक्शन भी आपकी थ्री स्टेप में ही कंप्लीट होती है। फर्स्ट स्टेप होता है आपका चेन इनिशिएशन, सेकंड स्टेप है chain propagation and third step है आपका चेन टर्मिनेशन। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्टेप फर्स्ट यानी chain initiation step. First step है हमारा चेन इनिशिएशन स्टेप यानी श्रृंखला का प्रारंभ। तो सबसे पहले फर्स्ट स्टेप में होता क्या है कि जो हमारे Anionic Polymerization होता है, मैंने अभी आपको बताया था कि उसमें हम स्ट्रॉन्ग बेस का यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम फर्स्ट स्टेप में क्या करेंगे कि हम, हमको लेना है एक स्ट्रॉन्ग बेस। तो आप कोई भी स्ट्रॉन्ग बेस का ले सकते हो या किसी भी स्ट्रॉन्ग बेस का आप यूज़ यहाँ पे कर सकते हो। तो यहाँ पे हमने यूज़ किया है N A N S two strong base का यूज़। तो N A N S two है आपका एक स्ट्रॉन्ग बेस जो कि आपका एन एच टू नेगेटिव और एन ए प्लस में टूट जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं N A N S two जो कि आपका एक स्ट्रॉन्ग बेस है वो आपके एन एच टू नेगेटिव और एन ए प्लस में टूट गया है। क्योंकि हमें यहाँ पे Anionic Polymerization कराना है इसलिए हम यहाँ पे एन एच टू नेगेटिव का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हमने ले लिया है एन एच टू नेगेटिव। जब हम एन एच टू नेगेटिव जो कि एक इलेक्ट्रॉन डोनर है, जब हम इसकी रिएक्शन इथाइलिन के साथ कराते हैं, आप इसकी रिएक्शन किसी भी मोनोमर के साथ करा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आप इथाइलिन का ही यूज़ करें। तो जब हम एन एच टू नेगेटिव जो कि इलेक्ट्रॉन डोनर है, जब हम इसकी रिएक्शन इथाइलिन के साथ कराते हैं तो एन एच टू नेगेटिव क्या करता है, इसको अपने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र कर देता है और यहाँ पे जो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं वो सी एच टू पर ट्रांसफ़र हो जाते हैं। जब N H two negative C H two को अपने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र करता है तो यहाँ पे ये बॉन्ड इसके साथ बना लेता है, यानी एन एच टू जो होता है वो सी एच टू के साथ बॉन्ड बना लेता है और ये वाले पाई इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ट्रांसफ़र हो जाते हैं सी एच टू पर, जिसके कारण सी एच टू पे आ जाता है नेगेटिव चार्ज।
तो आपका यहाँ पे प्रोडक्ट बन जाता है कार्ब एनायन। आई होप आपको ये फर्स्ट स्टेप समझ में आया होगा। तो सेकंड स्टेप है हमारा चेन प्रोपेगेशन स्टेप। सेम उसी प्रकार से है जैसे हमने फर्स्ट स्टेप को किया था। तो हमारा जो फर्स्ट स्टेप में प्रोडक्ट बना था वो बना था N H two single bond C H two single bond C H two negative. जब इसकी रिएक्शन हम C H two double bond C H two यानी इथाइलिन के साथ कराते हैं तो यहाँ पे होता क्या है, सबसे पहले क्या होता है कि जो सी एच टू होता है ये अपने इलेक्ट्रॉन ट्रांसफ़र करता है सी एच टू को, और यहाँ पे जो पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं ये ट्रांसफ़र हो जाते हैं इस वाले सी एच टू पर, जिसके कारण इस वाले सी एच टू पे आ जाता है नेगेटिव चार्ज और ये वाला सी एच टू इस सी एच टू के साथ बना लेता है बॉन्ड। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको जो प्रोडक्ट प्राप्त होगा वो इस तरह से आपका प्रोडक्ट बन जाता है, यानी N H two single bond C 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 H two and negative. इस प्रकार से आपका ये प्रोडक्ट बन जाता है। इसी प्रकार जब ये आपका प्रोडक्ट प्राप्त हो जाता है तो यदि आप इस, इस प्रोडक्ट की दोबारा से रिएक्शन कराते हैं इथाइलिन के साथ तो आपकी जो चेन है वो बढ़ती चली जाएगी। फिर जो आपका प्राप्त होगा, जो भी आपका प्रोडक्ट प्राप्त होगा, तब दोबारा से यदि आप उसकी इथाइलिन के साथ रिएक्शन कराएंगे तो आपकी जो चेन है वो और भी लंबी हो जाएगी। तो इसलिए हम यहाँ पे सिंपली लिख देते हैं N H two single bond C H two single bond C H two और एन, यानी कि जब आप इसकी रिएक्शन बार बार इथाइलिन के साथ कराएंगे तो इसकी जो चेन है वो लंबी होती चली जाती है। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है आपका चेन टर्मिनेशन स्टेप, यानी श्रृंखला का समापन, यानी हम चेन को किस प्रकार से समाप्त कर सकते हैं। तो हमारा सेकंड स्टेप में जो प्रोडक्ट बना था वो बना था N H two C H two single bond C H two single bond C H two single bond C H two and negative. तो जब हम इसकी रिएक्शन कराते हैं एच प्लस के साथ यानी प्रोटॉन के साथ, तो आपका जो प्रोडक्ट प्राप्त होता है वो होता है N H two single bond C H two single bond C H two single bond C H two and single bond C H three. यानी ये वाला जो एच प्लस है वो इसके साथ, यानी ये जो सी एच टू होता है आपका, ये वाला सी एच टू, ये डोनेट करता है अपने इसके साथ इलेक्ट्रॉन और इसके साथ ये बॉन्ड बना लेता है, तो आपका जो प्रोडक्ट है वो ये प्राप्त हो जाता है। तो इस प्रकार से हम अपनी चेन को समाप्त कर सकते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें एंड शेयर करें, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.